नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है THE UNPREDICTABLE MARKET में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको टोटल ऐसे नौ स्टॉक देने वाला हूं जिसमें आप कल के दिन ट्रेड करके काफी अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो। साथ ही साथ कुछ ऐसे भी स्टॉक दूंगा जिसमें आप वीकली ट्रेड भी ले सकते हो, जिसमें आप काफी अच्छे प्रॉफिट बनाओगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक देखना ताकि आप लोग कोई भी इंपॉर्टेंट स्टॉक मिस ना कर पाए। साथ ही साथ अगर आप सब चैनल पर पहली बार विजिट करो तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाली कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आप मिस ना कर पाए। फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बता देता हूं जिसकी वजह से कल के दिन मार्केट में एक बहुत ही बड़ा इंपल्सिव मूव हमें देखने मिलेगा, फिर चाहे वो पॉजिटिव साइड देखने मिले या नेगेटिव साइड देखने मिले। देखो, कल के दिन यूएस में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा रिलीज होने वाला है, यानी कि जॉब का डेटा रिलीज होने वाला है यूएस में, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपैक्ट करेगा यूएस मार्केट को, साथ ही साथ पूरे वर्ल्ड मार्केट को इंपैक्ट करेगा। और पूरे वर्ल्ड मार्केट अगर इंपैक्ट होगा तो इंडियन मार्केट में भी बहुत बड़ा हमें इंपैक्ट देखने मिलेगा। साथ ही साथ एक और चीज आपको बता देना चाहता हूं कि एफआईआई और डीआईआई की तरफ से हमें कंटिन्यू सेलिंग देखने मिल रही है। अगर हम बात करें इकतीस जनवरी की, तो इकतीस जनवरी के दिन ऑलमोस्ट हमें 60,000 करोड़ से ज्यादा की सेलिंग देखने मिली है ऑप्शन में एफआईआई की तरफ से, जिसका मतलब यह है कि कहीं ना कहीं एफआईआई की तरफ से एक बहुत बड़ी सेलिंग देखने मिल रही है, जिसकी वजह से एक बहुत बड़ा इंपल्सिव मूव हमें देखने मिलेगा अपने मार्केट में। तो फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट के हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे लिस्ट में जो पहला स्टॉक है वो है जेएसडब्ल्यू स्टील लिमिटेड, जिसका मैंने यहाँ पे डेली चार्ट लगा रखा है। अब इस स्टॉक में आप देखोगे कि एक बड़ा डाउनफॉल देखने मिल रहा था, जिसके बाद अपने इस इंपॉर्टेंट सपोर्ट के पास से एक सपोर्ट बनाया और वहां से हमें रिकवरी देखने मिली। पर आज के दिन क्या हुआ, एक बहुत बड़ा हमें डाउनफॉल देखने मिला, ऑलमोस्ट दो परसेंट का डाउनफॉल देखने मिला हमें जेएसडब्ल्यू स्टील में, जिसने अपने इस प्रीवियस कैंडल को फुल्ली एनगल्फ कर लिया है, जिसका मतलब यह है कि यहाँ पर एक बेरिश एनगल्फिक टाइप कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन हुआ है, जिसकी वजह से अब कल के दिन एक बड़ा डाउनफॉल हमें देखने मिलेगा इस स्टॉक में। तो कल के दिन अगर इसमें डाउनफॉल हमें देखने मिलता है तो कल के लिए जो हमारा टारगेट रहेगा वो अपने इस इंपॉर्टेंट सपोर्ट के आसपास, यानी कि 783 के आसपास हमें देखने ये मिल सकता है। क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे कि आज जो कैंडल की फॉर्मेशन हुई है वो बहुत ही बड़ी रेड कैंडल की फॉर्मेशन है, साथ ही साथ काफी ज्यादा हमें वॉल्यूम देखने मिल रहे हैं प्रीवियस कैंडल से, मतलब यहाँ पर बेयर जो है वो ज्यादा डोमिनेट कर रहे हैं बुल से, जिसके वजह से अब इसमें डाउनफॉल हमें देखने मिलेगा कल के दिन। उसके बाद हमारी लिस्ट में जो सेकंड स्टॉक है वो है आईआरसीटीसी, यानी कि Indian rail tourism corporation limited, जिसका मैंने यहाँ पे डेली चार्ट लगा रखा है। यहाँ पर आप देखोगे आईआरसीटीसी में क्या देखने मिल रहा है, एक रेंज में अब हमें आईआरसीटीसी देखने मिल रहा है, जिसमें अब कल के दिन एक बड़ा डाउनफॉल भी हमें देखने मिलेगा, क्योंकि आज जो कैंडल की फॉर्मेशन हुई है उसने प्रीवियस कैंडल को फुल्ली एनगल्फ कर लिया है, जैसा कि जेएसडब्ल्यू स्टील में हुआ, और इस कैंडल को एनगल्फ कर लिया है। इसका मतलब यह है कि यहाँ पर बेयर जो है वो ज्यादा डोमिनेट कर रहे हैं बुल से। जिसके बाद अगर आप यहाँ पर देखोगे तो इनके कैंडल की जो वॉल्यूम है वो भी बहुत ही ज्यादा हमें देखने मिल रही है, जिसके वजह से कल के दिन एक बड़ा डाउनफॉल हमें आईआरसीटीसी में देखने मिल सकता है। तो कल के दिन अगर डाउनफॉल हमें इसमें देखने मिलता है तो कल के लिए हमारा क्या टारगेट रहेगा, अपने इस इंपॉर्टेंट सपोर्ट और थर्टी डे मूविंग एवरेज के आसपास हमें ये देखने मिल सकता है।
यानी कि 926 के आसपास हमें ये कल के दिन देखने मिल सकता है। पर अगर कल के दिन इतना बड़ा मोमेंटम नहीं बना तो हमें यहाँ पर भी ये देखने मिल सकता है, यानी कि 940 के आसपास भी देखने मिल सकता है। उसके बाद हमारे लिस्ट में जो तीसरा स्टॉक है वो है औरोबिंदो फार्मा लिमिटेड। देखो औरोबिंदो फार्मा लिमिटेड में आज एक बहुत ही बड़ी गिरावट देखने मिली हमें, ऑलमोस्ट सात परसेंट की बड़ी गिरावट देखने मिली है, जिसके वजह से एक बहुत बड़ी रेड कैंडल आप लोग को देखने मिल रही है। पर यहाँ पर एक अच्छी बात यह है कि अपने इस इंपॉर्टेंट सपोर्ट के ऊपर अभी भी हमें देखने मिल रहा है औरोबिंदो फार्मा, पर इसका कुछ भी फायदा नहीं है। देखो एक बड़ा डाउनफॉल हमें देखने मिल गया है, साथ ही साथ यहाँ पर आप देखोगे काफी ज्यादा वॉल्यूम भी देखने मिल रहे हैं। अब अगर कल के दिन यहाँ पर सपोर्ट लेता है और एक ग्रीन कैंडल की फॉर्मेशन होती है और वन आवर की कैंडल अपने इस इंपॉर्टेंट सपोर्ट के ऊपर क्लोजिंग देती है, तो कल के दिन एक अच्छा ट्रेंड हमें बनता हुआ देखने मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पर वीकली ट्रेड के लिए भी बहुत ही अच्छा ट्रेंड बनेगा। तो वीकली ट्रेड के लिए अगर आप यहाँ पे टारगेट देखना चाहते हो तो वीकली ट्रेड के लिए जो मेरा टारगेट है इसमें वो 1100 एंड 150 के आसपास देखने मिल सकता है, अगर आप सब इसमें वीकली ट्रेड लेना चाहते हो तो। पर अगर कल के दिन अपने इस इंपॉर्टेंट सपोर्ट को ब्रेक करता है तो अपने इस इंपॉर्टेंट पिवोट पॉइंट के हमें आसपास देखने मिल सकता है कल के दिन, यानी कि 1014 के आसपास देखने मिल सकता है कल के ही दिन। उसके बाद हमारे लिस्ट में जो चौथा स्टॉक है वो है GODREJ CONSUMER, जिसमें आज एक बहुत ही बड़ी उछाल देखने मिली। ऑलमोस्ट आठ परसेंट का उछाल देखने मिला हमें आज GODREJ CONSUMER में, जिसने हाई बनाया था ऑलमोस्ट 1300 के आसपास हाई बनाया था, पर जो हमें क्लोजिंग देखने मिली है वो 1254 के आसपास देखने मिली है। मतलब एक बड़ा रिजेक्शन हमें देखने मिला है अपने हाई से, ऑलमोस्ट 50% से ज्यादा का रिजेक्शन देखने मिला और जो क्लोजिंग देखने मिली हमें वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लोजिंग देखने मिली है। तो अब कल के दिन क्या हो सकता है इस स्टॉक में? देखो अभी भी अपने इस इंपॉर्टेंट सपोर्ट के ऊपर क्लोजिंग दिया है, यानी कि 1229 के ऊपर क्लोजिंग दिया है, पर क्योंकि आज एक बहुत ही बड़ा रिजेक्शन देखने मिला है हमें, जिसका इंपैक्ट हो सकता है कल हमें देखने ना मिले, पर एक दो दिन बाद एक बड़ा इंपैक्ट हमें देखने मिलेगा GODREJ CONSUMER में, और GODREJ CONSUMER में एक बड़ा डाउनफॉल देखने मिलेगा। तो अगर आप सब इसमें एक दो दिन वेट करना चाहते हो तो आप लोग वेट कर सकते हो और उसमें ट्रेड ले सकते हो, और जो आने वाला टारगेट रहेगा वो 1160 के आसपास देखने मिल सकता है हमें एक से दो दिनों के बीच में। साथ ही साथ यहाँ पर जो हमें वीकली ट्रेड के लिए टारगेट दिख रहा है वो अपने इस मोस्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट यानी कि 1100 के आसपास भी देखने मिल सकता है GODREJ CONSUMER। उसके बाद हमारे लिस्ट में जो पांचवा स्टॉक है वो है टाइटन कंपनी लिमिटेड, जिसका मैंने यहाँ पे डेली चार्ट लगा रखा है। यहाँ पर आप देखोगे पिछले तीन दिनों से कंटिन्यू हमें यहाँ पर गिरावट देखने मिल रही है। साथ ही साथ जो हमें वॉल्यूम देखने मिल रहे हैं वो भी कंटिन्यू इंक्रीज होते जा रहे हैं। मतलब यहाँ पे जो डाउन ट्रेंड रहने वाला है अभी कुछ समय के लिए रहने वाला है, जिसकी वजह से एक बड़ी गिरावट हमें देखने मिलेगी कल के दिन भी। यहाँ पर आप देखोगे इस ग्रीन कैंडल को इस रेड कैंडल ने पूरी तरीके से एनगल्फ कर लिया था, जिसके बाद एक बड़ा डाउनफॉल देखने मिला, जैसा कि हमें बिल्कुल देखने मिला जेएसडब्ल्यू स्टील में और IRCTC में। बिल्कुल वैसा ही कल के दिन वहां पर भी हमें देखने मिलेगा जैसा टाइटन में फॉर्म हुआ है। तो अब टाइटन के लिए हमारा कल के लिए क्या टारगेट रहने वाला है? देखो कल टाइटन में एक बड़ा डाउनफॉल हमें देखने मिल सकता है और अपने इस इंपॉर्टेंट सपोर्ट के पास भी हमें कल के दिन टाइटन देखने मिल सकता है।
यानी कि 3550 के आसपास हमें कल के दिन देखने मिल सकता है। उसके बाद हमारी लिस्ट में जो छठा स्टॉक है वो है रेल विकास निगम, जिसका मैंने यहाँ पे डेली चार्ट लगा रखा है। अगर हम बात कर ले रेल विकास निगम की, तो रेल विकास निगम ने अपने इन्वेस्टर को पिछले दो से तीन सालों में बहुत ही ज्यादा प्रॉफिट दिया है और आने वाले टाइम में भी ये अपने इन्वेस्टर को बहुत ही ज्यादा प्रॉफिट देने वाला है। पर कल के लिए यहाँ पर एक नेगेटिव व्यू लेके आया हूं मैं आप लोग के लिए। यहाँ पर आप देखोगे अपने इस कैंडल को, यानी कि इस ग्रीन कैंडल को इस रेड कैंडल ने पूरी तरीके से एनगल्फ कर लिया है। साथ ही साथ जो हमें वॉल्यूम देखने मिल रहे हैं वो भी बहुत ही ज्यादा देखने मिल रहे हैं प्रीवियस कैंडल से, जिसका मतलब यह है कि यहाँ पर एक नेगेटिव ट्रेंड बन चुका है और यहाँ पर एक बड़ा डाउनफॉल भी हमें देखने मिल सकता है। तो जो आने वाला टारगेट रहेगा मेरा अब rvnl में वो 264 के आसपास हमें ये देखने मिल सकता है एक हफ्ते के अंदर। साथ ही साथ एक और इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं आपको, अगर आप सब rvnl में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो थोड़ा वेट कर लो, इस स्टॉक को करेक्ट होने दो। ऑलमोस्ट जब ये 260 के आसपास आपको देखने मिले तो वो एक बहुत ही अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगी एंट्री लेने की। आप लोग वहां से एंट्री ले सकते हो और एक से दो साल का अगर आप व्यू रखते हो तो ये जो स्टॉक है वो बहुत ही ज्यादा पैसे कमा के देने वाला है आप लोगों को एक से दो सालों के अंदर। उसके बाद हमारे लिस्ट में जो सातवां स्टॉक है वो मुझे लगता है कि हम सबका फेवरेट स्टॉक होगा, क्योंकि इस स्टॉक ने पिछले दो से तीन महीने में या ऐसा कह लो पिछले छह महीनों में बहुत ही ज्यादा रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर को। यहाँ पर अगर आप देखोगे पिछले छह महीनों में ऑलमोस्ट 263% का रिटर्न दिया है इसने अपने इन्वेस्टर को। पर यहाँ पर भी अब मेरा एक नेगेटिव व्यू बन रहा है, जो कि एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी रहेगी irfc में एंट्री लेने की बहुत सारे लोगों की। देखो अगर आप सब अभी तक irfc में एंट्री नहीं लिए हो तो irfc में एंट्री लेने का बहुत ही अच्छा चांस बन रहा है। अब यहाँ पर एक डाउनफॉल हमें देखने मिलेगा जो कि बहुत ही अच्छा डाउनफॉल रहेगा, जो कि एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी रहेगी जो जो इसमें अभी तक एंट्री नहीं लिए। तो irfc अब जो मेरा टारगेट है वीकली टारगेट वो 150 के आसपास देखने मिल सकता है। और अगर ये 150 के आसपास देखने मिलता है और वहां से एक पॉजिटिव ट्रेंड बनता है तो वहां से आप लोग एंट्री ले सकते हो और पांच से छह महीने के लिए अगर आप इसको होल्ड करोगे तो ये बहुत ही ज्यादा अच्छा रिटर्न देने वाला है आप लोग को। उसके बाद हमारे लिस्ट में जो आठवां स्टॉक है वो है बीएससी लिमिटेड, जिसका मैंने डेली चार्ट लगा रखा है। यहाँ पर आप देखोगे बीएससी लिमिटेड में एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज फॉर्म हुई है। साथ ही साथ आज के दिन ऑलमोस्ट सात परसेंट का रिटर्न दिया है इसने अपने इन्वेस्टर को। यहाँ पर आप देखोगे कल के दिन एक बड़ी ग्रीन कैंडल की फॉर्मेशन हुई थी जिसने अपने इस इंपॉर्टेंट थर्टी डे मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग दी थी। उसके ठीक एक दिन बाद आज के दिन सात परसेंट का हमें यहाँ पर अप ट्रेंड देखने मिला, जिसके बाद यहाँ पर कल के दिन वापस से एक बड़ा अप ट्रेंड देखने मिलेगा और अपने इस इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के आसपास हमें ये कल के दिन देखने मिल सकता है। तो जो कल के लिए मेरा टारगेट रहेगा बीएससी लिमिटेड में वो 2594 के आसपास हमें ये देखने मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे जैसे जैसे प्राइस बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे कंटिन्यू हमें वॉल्यूम भी बढ़ते हुए देखने मिल रहे हैं, जिसका मतलब यह है कि यहाँ पर बुलिश ट्रेंड जो है वो इंटैक्ट है, जिसका मतलब यह है कि यहाँ पर बुल जो है वो ज्यादा डोमिनेट कर रहे हैं बेयर से।
जिसके वजह से कल के दिन एक बहुत ही अच्छा हमें अप ट्रेंड देखने मिलेगा इस स्टॉक में। उसके बाद हमारी लिस्ट में जो नवा और लास्ट स्टॉक है वो है एनएमडीसी लिमिटेड। एनएमडीसी लिमिटेड का मैंने यहाँ पे वन डे का चार्ट लगा रखा है और इसमें एक बहुत ही अच्छा ट्रेंड बन चुका है। यहाँ पर आप देखोगे एनएमडीसी में आप कल के दिन अगर 227 को ब्रेक करता है तो 234 आराम से हमें देखने मिल सकते हैं। और मुझे ऐसा पर्सनली लगता है कि कल के दिन अपने इस इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के आसपास हमें ये आराम से देखने मिलेगा, यानी कि 234 के आसपास देखने मिलेगा ही मिलेगा। क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे पिछले तीन दिनों से कंटिन्यू कंसोलिडेशन फेस में चल रहा था एनएमडीसी, उसके बाद आज के दिन एक हैमर टाइप कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है जिसमें काफी ज्यादा वॉल्यूम हमें देखने मिल रहे हैं, जिसके वजह से अब कल के दिन एक बड़ा मोमेंटम हमें देखने मिलेगा और कल के दिन अपने इस इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के आसपास हमें ये देखने मिल सकता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर आप सबको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, मैंने जो भी Analysis आप लोग को दिया है वो सिर्फ और सिर्फ एक स्टडी पर्पज के लिए है, कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। आप किसी भी तरीके की इन्वेस्टमेंट प्लानिंग अपने फाइनेंशियल प्लानर से पूछ के कीजिए। Thank you.